Hello guys, Mahavir Jangid here and ये है हमारा Geography का Lecture _5, और इस लेक्चर में हम concept of time and international date line के बारे में डिस्कशन करेंगे। कंसेप्ट ऑफ टाइम के बारे में समझने से पहले हमें लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड्स के बारे में समझना पड़ेगा। यहाँ देखिए लैटिट्यूड्स। लैटिट्यूड्स क्या होते हैं? ये जो भी हमारा अर्थ है, हमारी पृथ्वी है, उसके ऊपर कुछ इमेजिनरी लाइंस होती है। तो ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस जो होती है उसे कहते हैं लैटिट्यूड्स। इक्वेटर सबसे लॉन्गेस्ट लैटिट्यूड होता है गाइस। अब हम देख लेते हैं लॉन्गिट्यूड्स। लॉन्गिट्यूड्स जो है अर्थ के ग्लोब पर वर्टिकली खींची जाने वाली इमेजिनरी लाइंस होती है गाइस। तो यहाँ पे ये जो जितने भी लाइंस आपको दिख रहे हैं ये सारे लॉन्गिट्यूड्स हैं। इन लॉन्गिट्यूड्स में सभी की लंबाई सेम हो, कोई भी लंबा या छोटा नहीं होगा, सब सेम होंगे क्योंकि ये पूरा राउंड लगाती है यहाँ पे। और ये लॉन्गिट्यूड्स जो है 1 डिग्री के डिफरेंस से अगर हम बात करें तो 360 लॉन्गिट्यूड्स जो है जो ड्रॉ किए जा सकते हैं। इन लॉन्गिट्यूड्स को Meridian भी कहते हैं गाइस। अब Meridian तो क्लियर हो गया, लेकिन अब ये Prime Meridian क्या है आगे चलकर हम ये भी समझेंगे कि स्टैंडर्ड Meridian क्या होता है। तो चलिए समझते हैं। यहाँ पर देखिए, जैसे कि Meridian के बारे में मैंने अभी बताया कि ये जितने भी हम, अ, वर्टिकल लाइंस जो है नॉर्थ टू साउथ जो ड्रॉ कर रहे हैं ये सभी क्या है, ये लॉन्गिट्यूड्स है और इन्हें Meridian भी कहते हैं। और Prime Meridian क्या होता है गाइस, जैसे कि मान के चलिए इस पूरी पृथ्वी को अगर चार भागों में बांट दिया जाए तो 90 degree, 90 degree, 90 degree and 90 degree, यानी कि ये टोटल जो है पूरा अपना सर्कल जो है 360 डिग्री का बनाती है। लेकिन ये 360 को काउंट करने के लिए किसी एक जगह को हमें 0 डिग्री मानना पड़ेगा और यहीं से हमें काउंट करना पड़ेगा कि 360 डिग्री हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए गाइस, ये जो वर्ल्ड का जो ग्लोब है इसको यदि हम फ्लैट पेपर पे अगर इसको बनाना चाहें तो कुछ इस प्रकार से इसका मैप दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए गाइस, ये जो Prime Meridian यहाँ पर है ग्लोब पे है, ये Prime Meridian ये 0 डिग्री वाला है क्योंकि यहीं से हम जो है 360 डिग्री काउंट करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो 0 डिग्री जो है ये लंदन की ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी से निकलती गाइस। यहाँ पर देखिए ये है लंदन और यहाँ पर ये जो स्टार दिख रहा है ये ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी है। इसका इमेज हम देख लेते हैं। ये देखिए गाइस, ये जो है रॉयल ऑब्जर्वेटरी है जो कि ग्रीनविच में इंग्लैंड में है। तो इसके ऊपर से ये Prime Meridian निकलती है। तो इसी के अकॉर्डिंगली हम जब हमारे मोबाइल में टाइम सेट करते हैं तो वहाँ पे जी एम टी लिखा आता है गाइस। जी एम टी का मतलब क्या है? ग्रीनविच Meridian टाइम, यानी कि जब 0 डिग्री पे सूरज का प्रकाश एकदम ऊपर होता है तब उस समय यहाँ पर 12 ओ क्लॉक का समय हो रहा होता है, दोपहर के 12 बज रहे होते हैं। अब आप पूछोगे गाइस कि यहाँ का तो ठीक है, लेकिन अगर दूसरे कंट्री को अगर टाइम अपना सेट करना हो तो वो टाइम सेट कैसे करेंगे? तो गाइज मैं आपको बता दूं कि ये जो जीरो डिग्री है इसको यहाँ पे अगर हम ईस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर टाइम इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, प्लस प्लस में आएगा। और अगर इसके अगर हम जो वेस्ट में जाएंगे तो ये जो इसके जो भी ग्रीनविच का टाइम है उससे हमें माइनस कर लेना पड़ेगा, यानी हमारी घड़ियाँ जो है उसको पीछे कर लेना पड़ेगा। समझते हैं कैसे। यहाँ पर देखिए जो अर्थ जो है यानी पृथ्वी जो है ये 24 घंटों में 360 डिग्री रोटेट करती है। अगर हम यहाँ पर एक घंटे यानी वन आवर का अगर हिसाब लगाएं तो ये अराउंड 15 डिग्री जो है घूमती है, रोटेट करती है। और इसी के अकॉर्डिंगली अगर हम आगे जाएं तो अराउंड फोर मिनट्स में ये वन डिग्री रोटेट करती है। यानी जो अर्थ जो है इस पर हम जितने भी लॉन्गिट्यूड जो है ड्रॉ कर रहे हैं, अगर एक एक डिग्री पर हम एक एक जो है लॉन्गिट्यूड ड्रॉ करें तो ये हर एक डिग्री का जो है डिस्टेंस तय करने में इसे तकरीबन फोर मिनट्स लगते हैं गाइस। अब यहाँ पर एक चीज़ आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो पृथ्वी जो है ये वेस्ट से ईस्ट की साइड में रोटेट होती है गाइस। तो इसीलिए जो कंट्री ईस्ट साइड में है वहां पर सूर्योदय जल्दी होता है, सनराइज जल्दी होता है, और जो इस Prime Meridian के वेस्ट में है वहां पे सनराइज थोड़ा लेट होता है। समझते हैं कैसे। मान के चलिए ये जो ग्लोब है ये वेस्ट से ईस्ट साइड की ओर घूमता रहता है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सन है यानी सूरज है, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि ये वेस्ट वाली कंट्री में सबसे पहले सूर्योदय करेगा और जैसे जैसे ये आगे बढ़ेगा और ये बाकी वाली कंट्रीज में बाद में सूर्योदय होगा, यानी कंपैरेटिवली यहाँ पर सूर्योदय बाद में होगा। और Meridian टाइम को क्रॉस करने के बाद में ये इधर के जो वेस्ट वाली कंट्रीज जो है यहाँ पर और भी लेट सूर्योदय होगा। यानी अगर हम मान के चले ये जो Meridian टाइम है यहाँ का, इसके जो वेस्ट साइड में है वहां पर सूर्योदय पहले होता है और ग्लोब जैसे जैसे रोटेट होगी वैसे वैसे ये सूरज जो है इनका प्रकाश जो आगे बढ़ते रहेगा, और इसे ही कहते हैं स्टैंडर्ड Meridian यानी कि टाइम जोन। यानी कोई भी कंट्री जो है अगर अपने यहाँ का टाइम जोन सेट करना चाहती है तो उसको देखना पड़ेगा कि उसके वहाँ पे सूरज जो है कब एग्जैक्टली उसके जो ऊपर होता है, उस कंट्री के ऊपर होता है, और उसी के अकॉर्डिंगली ये किसी लॉन्गिट्यूड को जो कि 7.5 से डिविजिबल होनी चाहिए उसको अपना टाइम जोन सेट कर सकती है। इंडिया के बारे में अगर बात करें तो इंडिया का टाइम जोन है 82 एंड 5 डिग्री ईस्ट में। ईस्ट में क्यों है? क्योंकि ये जो Prime Meridian के ईस्ट में है, ठीक है। और इसी के अनुसार अगर हम जब कोई नया मोबाइल लेते हैं या फिर कोई लैपटॉप लेते हैं, उसमें जब टाइम सेट करते हैं तो हम वहाँ पर टाइम जोन फाइंड करते हैं जो कि लिखा आता है 5.30 GMT। इसका मतलब क्या है कि plus one, plus two, plus three और ये ऐसे हमारा इंडिया का जो आता है वो प्लस फाइव पॉइंट थर्टी जी एम टी आता है। तो ये जी एम टी क्या है, यानी कि ग्रीनविच Meridian टाइम, यानी हमारा इंडिया का जो समय है लंदन की ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी से साढ़े पाँच घंटे आगे है। समझते हैं कैसे। यहाँ पर देखिए, जैसा कि अपने अभी हमने डिस्कस किया था कि जो अर्थ जो है 24 आवर्स में 360 डिग्री रोटेट होती है और 1 आवर में 15 डिग्री और 4 मिनट्स में 1 डिग्री। तो अगर मैं मान के चलूं कि जो है ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी जो 0 डिग्री पे है उससे हमारा इंडिया 82.5 डिग्री ईस्ट में है, यानी कि यहाँ जो सूर्योदय पहले होगा। तो अगर मैं 82.5 को 15 डिग्री से अगर डिवाइड करूं तो मुझे मेरे कंट्री का समय मिल जाएगा। यानी इसको अगर मैं सॉल्व करूं यहाँ पर तो ये आएगा तकरीबन 5.30। अच्छा, क्योंकि ये ईस्ट में है इसलिए यहाँ पे प्लस लग जाएगा। अगर इसके जगह पे कोई कंट्री 82.5 डिग्री वेस्ट में होता तो इसका जो समय जो है लंदन की ग्रीनविच लेबोरेटरी जो है उससे साढ़े पाँच घंटे पीछे होता, यानी माइनस फाइव पॉइंट थर्टी। तो I hope आपको meridian, prime meridian and standard meridian जो है समझ में आ गया होगा। Meridian यानी कोई भी लॉन्गिट्यूड जो ग्लोब पे हम जो ड्रॉ करते हैं वो सब Meridian होती है। और Prime Meridian यानी कि ये जो लंदन की ग्रीनविच लेबोरेटरी से जो ये Meridian निकल रही है इसे कहते हैं Prime Meridian. और स्टैंडर्ड Meridian जिसे टाइम जोन भी कहते हैं, ये क्या होता है कि जिस किसी भी कंट्री से जो ये मेरिडियंस निकलते हैं और उसको यदि कोई कंट्री अपना टाइम जोन घोषित करना चाहे तो उसे ही कहते हैं स्टैंडर्ड Meridian. यानी कि स्टैंडर्ड Meridian हर कंट्री का अपना स्टैंडर्ड Meridian अलग होता है, ठीक है। किसी किसी कंट्री में एक या एक से अधिक भी होते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए countries and their time zones, time zones यानी स्टैंडर्ड Meridian. अगर हम फ्रांस की बात करें तो फ्रांस में टोटल 12 टाइम जोन्स है गाइज, यानी ये वर्ल्ड के सबसे हाईएस्ट टाइम जोन्स इसी में है। और सेकंड नंबर पे आते हैं रशिया, जहां पर 11 टाइम जोन्स है, यूएसए में 9 टाइम जोन्स है, कनाडा में 6 है और इंडिया में 1 है। इंडिया में 1 कौन सा है? 82 एंड 5 डिग्री ईस्ट से जो Meridian गुजरती है उसे ही हमने हमारा टाइम जोन घोषित किया है। और वो कहाँ से निकलती है? यूपी के मिर्जापुर से। तो यहाँ पर इसकी हम डेफिनेशन जो है थोड़ा देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर Prime Meridian के बारे में लिखा है। Prime Meridian क्या है? Prime meridian is an imaginary longitudinal line which passes through Greenwich, England, where the British Royal Observatory is located. This meridian is considered as the prime meridian. यानी कि ये आपको क्लियर हो गया होगा, ये जो हमने अभी समझा है इसी के बारे में ये डेफिनेशन बता रहा है। यानी ये जो लंदन के ग्रीनविच ऑब्जर्वेटरी से जो, जो Meridian निकलती है उसी को बोलते हैं prime meridian. Second point, its value is zero longitude, यानी ये जो Prime Meridian जो है इसकी वैल्यू क्या है? Zero longitude, and from it we count 180 degree eastwards as well as west 180 degree westward. Point number 3, The earth rotates 360 degree in about 424 hours, ये भी हमने समझा है। इसका मतलब क्या, which means 15 degree in 1 hour and 1 degree in 4 minutes. अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखना गाइस, ये स्टैंडर्ड Meridian जो है कोई भी कंट्री अपने हिसाब से स्टैंडर्ड Meridian, Meridian डिसाइड नहीं कर सकेगी। यहाँ पर वो जो है जिस भी कंट्री के ऊपर से भी जो Meridian यानी कि लॉन्गिट्यूड गुजरता है उसको 7.5 डिग्री से डिविजिबल होना चाहिए। यहाँ पर देखिए जैसे कि इंडिया का जो है स्टैंडर्ड Meridian 82.5 है। अगर आगे चलकर इंडिया चाहे कि मुझे जो है यहाँ पे 80 डिग्री पे ही जो मेरा स्टैंडर्ड Meridian जो है सेट करना है, तो ये नहीं कर सकता, because 80 जो है 7.5 से डिविजिबल नहीं है। ये व्यवस्था क्यों की गई? क्योंकि कोई भी कंट्री अगर अपने हिसाब से Meridian सेट कर लेगी तो इससे क्या होगा कि छोटे-छोटे कंट्रीज के अपने अलग-अलग टाइम जोन्स होंगे और वहाँ पे ट्रैवल करने वाले को काफ़ी डिफिकल्टी फेस करनी। International ट्रैवलिंग के टाइम पे बार-बार जो है टाइम को लेकर एक बहुत बड़ा इशू क्रिएट हो जाएगा। इसीलिए जो इंटरनेशनली जो अलग-अलग जो कंट्रीज है इन्होंने साथ में मिल करके ये डिसाइड किया है कि जो, जो भी स्टैंडर्ड Meridian होगा उसको जो है 7.5 से डिविजिबल होना पड़ेगा। Next point, India has chosen 82.5 degree east as its standard meridian, जिसे हम 5.30 मिनट्स जीएमटी भी कहते हैं गाइस। अभी इंडिया में जो स्टैंडर्ड Meridian है वो कौन से कौन से जो स्टेट से पास होती है, यानी किन किन राज्यों से निकलती है, तो गाइस आपको ध्यान रखना है ये टोटल 5 जो है राज्यों से गुजरती है। और ये राज्यों के नाम लिखे हैं यहाँ पे, एक तो उत्तर प्रदेश है, एक मध्य प्रदेश है, एक छत्तीसगढ़, ओडिशा एंड आंध्र प्रदेश। यहाँ पर देखिए ये जो इंडिया है इसमें 82.5 डिग्री ईस्ट को स्टैंडर्ड Meridian माना गया है और इसी के अकॉर्डिंगली हमारे इंडिया में सारे सब जगह के जो टाइम्स जो है सेट किए जाते हैं। तो ये जो स्टैंडर्ड Meridian जो है ये यूपी के मिर्जापुर जो है, यानी कि हम बात करें प्रयागराज डिस्ट्रिक्ट, पहले ये इलाहाबाद था लेकिन अब इसको प्रयागराज कर दिया गया है, तो प्रयागराज के मिर्जापुर से ये जो है निकलता है गाइज। तो अब हम एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिए guys. If it is 12 noon in London then what will be the time in India, यानी अगर लंदन में 12 बज रहे हैं तो इंडिया में उस समय कितने बज रहे होंगे। यहाँ पर देखिए गाइस, ये कह रहे हैं कि 0 डिग्री यानी Prime Meridian पे अगर 12 बज रहे हैं, यानी कि इस समय पे सूरज जो है, सन जो है, इनके एकदम से ऊपर है यहाँ पे, तो उस समय इंडिया यानी कि 82.5 डिग्री ईस्ट में क्या टाइम शो हो रहा होगा यहाँ पर, तो इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। यहाँ देखिए इंडिया में उस समय इवनिंग के 5.30 बज रहे होंगे, यानी कि इंडिया में उस समय शाम के पाँच बजकर तीस मिनट हो रहे होंगे। तो ये आंसर हमने कैसे निकाला है? तो कुछ नहीं गाइस, 82.5 को हमने 15 से डिवाइड कर दिया और फिर जो भी आंसर आया उसको हमने 12 में ऐड कर दिया। तो 12 है, 12 के बाद में आएगा 1, 1, 2, 3, 4, 5 एंड 5 के बाद में ये 30 प्लस 30, यानी उस समय शाम के पाँच बजकर तीस मिनट हो रहे होंगे। सो आई होप कि आपके कंसेप्ट ऑफ टाइम के सभी डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो गए होंगे। अब हम समझेंगे कि International date line क्या होता है। International date line समझने से पहले यहाँ पर एक इमेज देख लीजिए। ये देखिए, ये हमने जो अभी पढ़ा था Prime Meridian, जो कि 0 डिग्री पे है, और इसको, इसको हमने जैसे वहाँ पे इसको फ्लैट मैप देखा था तो उसमें 0 डिग्री से 180 डिग्री यहाँ इधर और 180 डिग्री यहाँ पर वेस्ट में ये था। अब ये 180 और 180 मिलाकर होता 360, यानी अगर ये पेज को आप वापस से मिला दोगे इधर और इसको इधर, तो ये जो यहाँ पर 360 हो जाएगा। तो यही गाइज, यही है International टाइम जोन, यानी कि Prime Meridian के एग्जैक्टली बैक साइड में जो लॉन्गिट्यूड निकलता है उसे कहते हैं International टाइम Line. समझते हैं कैसे? ये जो है 0 डिग्री है, यहाँ पर 180 डिग्री वेस्ट है, 180 डिग्री ईस्ट है। तो ये जो यहाँ पर आपको जो पिंक में जो दिख रहा है ये है International टाइम जोन। ये कि ये काफ़ी जगह से मुड़ी हुई है गाइस, अराउंड 20 टू 21 प्लेसेस से ये, ये डेविएट हो रही है, मुड़ रही है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना है कि Prime Meridian तो एकदम स्ट्रेट है, इसमें कोई, कोई डेविएशन नहीं है, ये एकदम स्ट्रेट है। लेकिन International date line है ये काफ़ी जगह से मुड़ी हुई है गाइस। तो हम समझते हैं, यहाँ पर देखिए गाइस, ये जो आपको दिख रहा है ये वाली International date line है, ये अलग-अलग जगह से मुड़ी हुई है गाइस। अब आप कहोगे ये स्ट्रेट क्यों, क्यों नहीं है, ये अलग-अलग जगह से मुड़ी हुई क्यों है? तो यहाँ पे आप एक चीज़ ध्यान रखिए गाइस कि यहाँ पे जैसे कि अलग-अलग छोटे-छोटे आइलैंड्स हैं और इनका जो है ट्रेड चलता था ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस एंड जापान के साथ में। तो यहाँ पर क्या होता था कि जब कभी ऑस्ट्रेलिया वाले या फिलीपींस या जापान वाले इनको ऑर्डर प्लेस करेंगे कि हमें ऑर्डर की डिलीवरी चाहिए, जो है 2 तारीख को हमें ऑर्डर की डिलीवरी चाहिए, तो जब यहाँ पर जो 2 तारीख जब होगा, तो जब यहाँ पर ये 2 तारीख को डिलीवरी, डिलीवर करने की कोशिश करेंगे तो जैसे ये Line को क्रॉस करेंगे यहाँ पर 3 तारीख हो चुकी होगी। तो जब ये यहाँ पर इनको डिलीवरी देने के लिए आएंगे तो ये बोलेंगे आपका ऑर्डर कैंसिल हो गया, because हमने आपको 2 तारीख के लिए ऑर्डर दिया था और आप जब आए हैं यहाँ पर 3 तारीख हो चुकी है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जैसे ये बाउंड्री जो है क्रॉस करते हैं तो यहाँ पे Date चेंज हो जाती है।
अगर आप यहाँ ईस्ट से वेस्ट की साइड में आ रहे हो तो यहाँ पर आप एक दिन गेन कर लोगे गाइस, वन डे गेन कर लोगे। और अगर आप वेस्ट से ईस्ट साइड की ओर जा रहे हो तो आप एक दिन लूज कर दोगे गाइस, यानी एक दिन माइनस हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये मैप, इसमें देखो यहाँ पे ये International date line है और ये अलग अलग जगह से मुड़ी हुई है क्योंकि यहाँ पे डिलीवरी को लेकर के काफ़ी प्रॉब्लम होती थी और इनका ज़्यादा ट्रेड जो है ये इनके साथ में चलता था, इसलिए इन्होंने बोला हमें जो है ऑस्ट्रेलिया, फिलीपींस और जापान जो है इनके जो है Date Line में जाना है, तो इसलिए यहाँ से इसको मोड़ दिया गया। इनका ट्रेड यहाँ से नहीं होता था ज़्यादा गाइस। अभी यहाँ पे देखिए ये जो है जैसे ये Line क्रॉस करते हैं, अगर भले ही आपको ये Line क्रॉस करने में एक घंटा ही क्यों ना लगे, लेकिन जैसे ही आप यहाँ पर हो पैसिफिक ओशन के ईस्ट से आप पैसिफिक ओशन से के वेस्ट में जाते हो तो यहाँ पर देखो यहाँ पे मंडे था और यहाँ पे ट्यूसडे हो जाएगा। मान के चलिए आप यहाँ पर यूएसए में हैं और ट्रैवल करना चाहते हैं जापान को, और यूएसए से जापान पहुँचने वाली जो फ्लाइट है वो अराउंड टू आवर्स जो है, दो घंटे जो लेती है जापान पहुँचाने के। अब आप यहाँ यूएसए से एक तारीख को निकल रहे हो तो दो घंटे बाद ही या आप जब जापान में पहुंचोगे तो उस समय क्या Date होगी, दो तारीख होगी गाइस। यानी कि अगर दिन में हो या रात में हो, जब भी आप ये Line क्रॉस कर रहे हो तो यहाँ पे Date को लेकर के जो चेंजेस हो, होते हैं गाइस। तो अब हम इसकी कुछ डेफिनेशन देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए international date line, the international date line is an imaginary line of demarcation on the surface of the earth that runs from north pole to south pole and demarcates the change of one calendar day to the next. यानी यहाँ पे जैसे आप Line क्रॉस करोगे तो कैलेंडर में जो Date है वो चेंज हो जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट, तो यहाँ कहाँ से गुजरती है गाइस, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है ये पैसिफिक ओशन जो है यानी कि प्रशांत महासागर जो है वहां से ये Line गुजरती है। जैसे कि यहाँ पर देखिए आप, ये International date line जो है ये प्रशांत महासागर यानी कि पैसिफिक ओशन जो है इसके ठीक बीचों बीच से निकलती गाइस, जो कि 180 डिग्री लॉन्गिट्यूड पर है। तो ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। और ये International date line जो है कब अडॉप्ट की गई, कब अपनाई गई, ये 1884 में अपनाई गई गाइस। और इसके पहले जो हमने Prime Meridian डिस्कस किया था वो कब जो एस्टेब्लिश किया, वो कब अडॉप्ट किया गया, 1852 में। अब नेक्स्ट पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, वो पढ़िए। Travellers crossing the line west to east gains a day, यानी कि जो वेस्ट से ईस्ट की साइड में जो जा रहे हैं वो एक दिन गेन कर लेंगे। और जो travellers crossing the line east to west यानी कि ईस्ट से वेस्ट जो कर रहे हैं वो वन डे लॉस करेंगे। यहाँ पे यहाँ पे एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है गाइस, जैसे कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर का जो सेलिब्रेशन होता है, यानी कि किसी भी साल का लास्ट डे जो होता है सेलिब्रेशन के लिए, तो बहुत सारे अमीर व्यक्ति यानी रिच पीपल क्या करेंगे, पहले ऑस्ट्रेलिया है यहाँ पे, जैसे यहाँ पे या फिर फिलीपींस में, सिंगापुर में, ठीक है, यहाँ यहाँ पे या फिर इंडिया में, यहाँ पर अपना थर्टी फर्स्ट जो है दिसंबर का सेलिब्रेशन कर लेंगे।
और जैसे यहाँ पे रात को सो करके उठेंगे तो दूसरे दिन ट्रेवल कर लेंगे यूएसए की ओर। और यहाँ पे पहुँचने के बाद जैसे यहाँ पे नाइट होगी तो यहाँ पे एक बार और सेलिब्रेशन कर लेंगे थर्टी फर्स्ट दिसंबर का। तो ये जो रिच पीपल जो होते हैं ये ऐसे इस प्रकार से थर्टी फर्स्ट दिसंबर को दो दो बार सेलिब्रेट कर लेते हैं। सो आई होप कि आपको concept of time and international date line clear हो गया होगा। So that's all for today. Thank you, thank you very much. If you like my videos please like, share and subscribe.